हेलो दोस्तों, नमस्ते। आपका स्वागत है मेरे channel Anjali beauty tips में और मैं आज आपको बताऊंगी एक skin whitening treatment जो कि आपके skin को, आपके चेहरे को, आपके हाथ को, आपके पैरों को बहुत ही गोरा बना देगा। सात दिनों में अगर आप ये टिप ट्राई करते हैं तो फ्रेंड्स हम स्टार्ट करेंगे और पूरी अच्छे तरीके से आपको बताएंगे कि कैसे इसे करें। तो उससे पहले प्लीज़ मेरे channel को subscribe कर दें और मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं अच्छे अच्छे वीडियोस और ला सकूं। तो चलिए देखते हैं इसमें मैंने क्या-क्या यूज़ किए हैं। तो पहला मैंने यूज़ किया है आटा, गेहूं का आटा। दूसरा इंग्रेडिएंट है चावल का आटा। इसमें मैंने यूज़ किया है Honey. लास्टली मैंने इसमें ऐड किया है दूध। आप दूध ले सकते हैं, कच्चा दूध। तो चलिए देखते हैं इसे हम कैसे बनाएंगे। ओके, इसे बनाने के लिए आप एक चम्मच चावल का आटा, आप चावल का आटा और गेहूं का आटा अपने मुताबिक इक्वल मात्रा में मिलाएं, बराबर मात्रा में लें। लिया गेहूं का आटा और सब मैंने सारे ingerdients इसमें यूज़ कर लिए। हाफ टी स्पून Honey मैंने ऐड किया है इसमें, हाफ टी स्पून। ओके, और दूध मैं इसको मिक्स करने के लिए जितना यूज़ होगा one tablespoon, two tablespoon मैं ऐड कर दूँगी। इसका एक थिक पेस्ट बनाना है हमें, ताकि ये मुझे ज़रूरत पड़ेगा तो मैं और दूध ले सकती हूँ। तो देखिए मैंने लिया और ये मैं पेस्ट बना रही हूँ। स्मूथ पेस्ट और थिक पेस्ट होना चाहिए ताकि अब skin पे अच्छे से अप्लाई हो सके। देखिए इस पेस्ट बन चुका है और अब हम इसे, मैं अब आपको अपने हाथों पे इसे अप्लाई करके दिखा रही हूँ। आपको ऐसे अप्लाई करना है और एक थिक लेयर बनाना है अपने हैंड्स पे या अपने फीट्स पे या अपने चेहरे पे, और थिक लेयर बना के आपको उसे सुखाना है। इसे पूरा थिक लेयर लगाना है, लगा के वेट करना है सूखने का। सूखने के बाद देखिए ऐसा हो जाएगा। आपको इसे रब करके skin को धीरे-धीरे जेंटली रब करके छुड़ाना है और scrub करना है अपने skin को। ये scrub बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और आपके facial hair को भी रिमूव करता है, हटाता है। Skin पे अगर Hair है तो उसको भी रिमूव करता है अगर आप इसको रेगुलरली यूज़ करते हैं। और अब अगर आपकी skin सेंसिटिव है तो आप इसे रब करके ना छुड़ाएं, आप डायरेक्टली धो लें ठंडे पानी से। तो देखिए धोने के बाद मेरे हाथों में आप देख पाएंगे बहुत ही ग्लोइंग लग रहा है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये फर्स्ट यूज़ में आपको पता चलेगा इसका रिज़ल्ट। बहुत ही इफ़ेक्टिव है, आप ट्राई करें और प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। देखिए डिफरेंस लग रहा है, जिसमें मैंने यूज़ किया है वो ज़्यादा ग्लो कर रहा है और fair भी दिख रहा है। आप मेरे हैंड्स को अच्छे से देखें और आपको पता चलेगा। फिर यूज़ करें फ्रेंड्स, आप यूज़ करेंगे फिर आपको पता चलेगा ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव और कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है इसके। तो ये आपके skin को वाइट करता है और आपके facial hair को भी हटाता है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ subscribe करें मेरे चैनल को और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट करके बताएं। Thanks, take care, bye bye.